Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो कैसे हो यार आप सभी लोग, अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं? देखो सबसे जरूरी चीज है कंटिन्यूअसली कंसिस्टेंसी मेंटेन करना। अगर आप ये चीज कर पा रहे हो तो कहीं ना कहीं आधा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वहीं आपको मिल जाता है, चाहे आप आपके स्टडी के फील्ड में हो या फिर आपके जब आप जॉब कर रहे हो या फिर आगे जाके जो भी लाइफ बहुत लंबी होती है, लाइफ में कई सारी कठिनाइयां परेशानियां आती रहती है, तो वो सब चीज को टैकल कर लोगे अगर आप कोई भी चीज का सॉल्यूशन, कोई भी चीज का जो इलाज होता है, उपाय होता है ना, उसको आप कंटिन्यूअस मैनर में कंसिस्टेंसी के साथ करो। और आप लोग के लिए जो बिगेस्ट प्रॉब्लम है अभी फिलहाल में वो क्या है? वो आपके है बोर्ड एग्जाम्स। मतलब प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन अभी जो आपका लक्ष्य है, जो आपका गोल है, वो आपके लिए बोर्ड एग्जाम्स है। तो यार बस इतना बोलना चाहूंगा कि यार आप लोग के लिए कंटिन्यूअस हम मेहनत कर रहे हैं, आप लोग के लिए पूरा कंटेंट एक बार ऑलरेडी पढ़ा के कंप्लीट कर चुके हैं, दूसरी बार भी ऑलमोस्ट 70% कंप्लीट हो चुका है। लगभग एक महीने के अंदर सब चीज मैथ्स का पूरा, साइंस का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस सब पहले से ही कंप्लीट है, मैथ्स पूरा कंप्लीट है, साइंस पूरा कंप्लीट है। मतलब यार कंटेंट्स की भरमार है हमारे चैनल पे, तो आप पढ़ते रहिए। कुछ बच्चे कमेंट करते हैं कि सर अलजेब्रा के लेक्चर नहीं आ रहे। यार अलजेब्रा के लेक्चर नए वाले जो बनेंगे तो आते रहेंगे कंटिन्यूअस, टेंशन मत लेना। लेकिन जो पुराने हैं, आप लोग आगे बढ़ गए हो तो यार पुराने वीडियोस भी देखो ना, व्हाइट बोर्ड वाले। और वो पुराना बोलने के लिए पुराना है क्योंकि इसके पहले वो बना है, इसके लिए पुराना है, लेकिन वो पिछले साल का ही वीडियो है, तो ज्यादा पुराना नहीं है। आप जो सोच रहे हो ना 1946 के जमाना वैसा वाला नहीं है, एकदम क्लियर, क्रिस्टल क्लियर, मजेदार तरीके से। वो टाइम पे मेरे पास व्हाइट बोर्ड था तो व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाया हुआ है। लेकिन चाहे आप डिजिटल बोर्ड से पढ़ो, व्हाइट बोर्ड पे पढ़ो, समझ में तो दोनों ही तरीके से आता है अगर आप पढ़ना चाहोगे तो। लेकिन जो इंसान पढ़ना नहीं चाहता उसके लिए मैं कुछ बोल नहीं सकता यहाँ पे, ठीक है। तो प्लीज ये चीज पॉजिटिविटी मन में डाल के रखो, सब चीज पॉसिबल होगा। तो चलिए आज एक और लेक्चर हम लोग पढ़ने वाले हैं, लेक्चर नंबर 3 होने वाला है हमारा। ये जो चैप्टर कंटिन्यूस चल रहा है हमारा, that is science 1 का, 10th standard के साइंस 1 का third chapter chemical reaction and equation. तो आज तीसरा लेक्चर है और ऑलमोस्ट आज एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है जिसका नाम है Chemical Reaction के टाइप्स, वो आज पढ़ने वाले, बहुत मजा आएगा। जितने भी टाइप के Chemical Reactions होते हैं वो हम लोग पढ़ेंगे। और ये जो क्वेश्चंस होने वाले हैं, मतलब ये जो टाइप्स होने वाले Chemical Reaction के, ये one of the most important topic है आपके जो बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं साइंस 1 में, तो इसको अच्छे से पढ़ लेना। उसके पहले Instagram, टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना, फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। हमारी फैमिली वहां पे भी धीरे धीरे ग्रो कर रही है, तो आप लोग अगर सपोर्ट दिखाओगे तो डेफिनेटली वो चीज भी जल्दी जल्दी अचीव हो जाएगा, ठीक है। शुरुआत करें वीडियो की, तो चलिए आ जाते हैं टॉपिक पे। तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे that is the types of chemical reactions. है क्या ये? देखो हमने इसके पहले के लेक्चर में पढ़ा कि Chemical Reactions क्या होता है, correct, chemical equation, chemical reaction, word equation, ठीक है ना। ये सभी चीज देखने के बाद हमने देखा किस प्रकार आप लिख सकते हो कोई भी केमिकल इक्वेशन को, केमिकल रिएक्शन को, उसके रूल्स एंड रेगुलेशन क्या होते हैं। उसके बाद हमने बैलेंस करना सीखा था, ये पूरा लेक्चर लग गया था एक बैलेंसिंग सिखाने में, balancing of the chemical reaction, यानी left hand side is equal to right hand side, यानी रिएक्टेंट्स का नंबर ऑफ एटम्स प्रोडक्ट्स के नंबर ऑफ एटम्स से इक्वल होगा, तब वो इक्वेशन, वो जो रिएक्शन होगा वो बैलेंस होगा। ये सभी चीज ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देखो, बहुत मजेदार लेक्चर है, आप जाके देखना इसके पहले के लेक्चर्स। लेकिन आज वीडियो हम लोग पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ Chemical Reaction. तो ये जो Chemical Reaction है वो कैसे पहली बात तो टाइप्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, ये हम लोग को पढ़ने वाली बात है।
तो कोई भी Chemical Reaction की अगर मैं बात करूं तो वो क्लासिफाई हो रहा है, किसके बेसिस पे क्लासिफाई हो रहा है, क्योंकि यार कुछ तो बेसिस होता है। अगर आप बोलोगे कि एक क्लास में 60 बच्चे हैं, मैं बोलूँगा कि एक 60 बच्चों को क्लासीफाई करो, तो मैं किस क्या बेसिस पे क्लासीफाई करूँ, कुछ तो मुझे बोलना पड़ेगा कि मैं कैसे क्लासीफाई करूँ, हाइट वाइज क्लासीफाई करूँ कि मैं इसको रोल नंबर वाइज क्लासीफाई करूँ, कि मैं गर्ल्स एंड बॉयज के हिसाब से क्लासीफाई करूँ, कि मैं रैंकर्स के हिसाब से करूँ, मार्क्स के हिसाब से करूँ, कैसे करूँ। तो सेम उसी प्रकार ये जो Chemical Equations होते हैं इसको क्लासीफाई किया जाता है चार टाइप्स के अकॉर्डिंग में, और किसके रेफरेंस में, किसके रेफरेंस में, with the nature and the number of reactants and the products. मतलब उस पर्टिकुलर रिएक्शन में कितने रिएक्टेंट्स हैं, कितने उसके प्रोडक्ट्स हैं, साथ ही में उसका नेचर क्या है, ये आधार पे चार टाइप में Chemical Reactions को डिवाइड किया है। बेसिक तौर पे चार टाइप है, वैसे अंदर ही अंदर आप देखोगे तो बहुत टाइप है, लेकिन आप दसवीं तक पढ़ रहे हो अभी फिलहाल में, दसवीं के बाद ग्यारहवीं कॉमन अपना केमिस्ट्री आएगा, बारहवीं केमिस्ट्री आएगा, एंड धीरे धीरे ये सब चीज जब आगे बढ़ता जाएगा, ग्रेजुएशन लेवल पे जाएगा, तो आपके डिटेल्स के अंदर डिटेल्स बढ़ते जाएँगे, क्लासीफाई के अंदर क्लासीफाई बढ़ते जाएँगे, लेकिन ये स्टैंडर्ड वाइज जाना होता है। अभी आप दसवीं में हो तो आपको सिर्फ चार टाइप के Chemical Reactions को याद करना है, जो कि है, पहला है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, दूसरा है डीकंपोजिशन रिएक्शन, तीसरा है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन और चौथा है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ये चारों रिएक्शन आज अगर आप देख लोगे ये वीडियो को तो पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, और ये चारों रिएक्शंस के डेफिनेशन भी याद करवा दूँगा, इसके एग्जांपल्स भी याद करवा दूँगा, सब चीज क्लियर हो जाएगा और आपके लगभग दो से तीन मार्क्स आज यहीं पे सिक्योर हो जाएँगे। जैसे मैंने बोला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, समझ में आया? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नंबर वन हमारा जो सबसे पहला नाम है क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो ये है क्या भैया, इसको डिस्कस करेंगे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है क्या। देखो अब ये जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन है ये बहुत ही अलग-अलग टाइप के होते हैं, ठीक है, लेकिन इसका एक डेफिनेशन है, वो क्या बोलते हैं, सबसे पहले इसको स्टडी करो। डेफिनेशन क्या बोलता है कि when two और मोर रिएक्टेंट्स कंबाइन, देखो ध्यान से सुनना क्या बोल रहा है कि when two और मोर रिएक्टेंट, मतलब दो या फिर दो से ज्यादा रिएक्टेंट, मतलब लेफ्ट हैंड साइड वाले जो चीज होते हैं उसको रिएक्टेंट बोलते हैं। तो when two और more reactants combine in a reaction to form a single product, मतलब दो रिएक्टेंट से एक सिंगल प्रोडक्ट जब बन रहा है, समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ, दो रिएक्टेंट या फिर दो से ज्यादा रिएक्टेंट से जब एक सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है तो उस चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, कॉम्बिनेशन, यानी उस रिएक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। बहुत ज्यादा सिंपल चीज है, बहुत ज्यादा सिंपल है, ठीक है। एक एग्जांपल है हमारे पास, इसको हम लोग डिस्कस करते हैं, समझ लो बहुत सारे एग्जांपल है वैसे हमारे पास, लेकिन एक एग्जांपल लेके आए, समझ लो मेरे पास है अमोनिया, इसको हम लोग बोलते हैं NH4। NH4 जो होता है ना वो जनरली, सॉरी NH3 होता है, माफ करना, NH3 जो होता है अमोनिया बोलते हैं। ये अमोनिया जो है ना, अमोनिया ये एक्चुअल में देखा जाए तो गैस फॉर्म में होता है, तो आप जी लिख सकते हो यहाँ पे अमोनिया गैस। इसके साथ में एक हाइड्रोक्लोरिक एसिड आता है जिसको HCl बोलते हैं, HCl नाम का एक गैस है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, जिसको मतलब हम लोग गैस के फॉर्म में लेंगे HCl को। इसका अगर दोनों का रिएक्शन कर दें, ऑब्वियसली इसी प्रकार रिएक्शन होता है, तो whenever the ammonia and HCl that is hydrochloric acid बोल सकते हो आप लोग, या फिर हाइड्रोजन क्लोराइड बोल सकते हो सिंपल लैंग्वेज में, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, हाइड्रोजन क्लोराइड। गैस के फॉर्म में है तो इसको मैं बोलूँगा हाइड्रोजन क्लोराइड, लेकिन अगर ये लिक्विड फॉर्म में होता तो ये बन जाता हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इसी को हम लोग HCl को हाइड्रोक्लोरिक एसिड बोलते हैं।
ठीक है। तो अमोनिया और हाइड्रोक्लोराइड, अ, हाइड्रोजन क्लोराइड का क्या हो रहा है, रिएक्शन हो रहा है। रिएक्शन के वजह से ये NH3 और ये HCl, ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, क्योंकि यार रिएक्शन तो ऐसे ही होता है ना, दोनों लोग के बीच में रिएक्शन होता है। तो ये NH3 इसका H इसके साथ जुड़ जाएगा, तो ये बन जाएगा NH4 और Cl जो है वो साथ में जुड़ जाएगा, तो ये एक्चुअल में क्या बन जाएगा, NH4Cl। और एक्चुअल में ये जो NH4Cl जो है ये एक्चुअल में जो बनता है वो सॉलिड फॉर्म में भी बन सकता है या फिर गैस फॉर्म में भी बन सकता है। जो जनरली ये जो बन रहा है ना, ये आपका NH4 यानी सोडियम, अ, अमोनियम क्लोराइड, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, अमोनियम क्लोराइड। ये अमोनिया था और ये हाइड्रोजन क्लोराइड था, ये दोनों जब मिल गए तो क्या बन गया, ये, ये बन गया आपका अमोनियम क्लोराइड। और ये जो अमोनियम क्लोराइड है ना, ये सॉलिड फॉर्म में होता है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड। और ये अमोनियम क्लोराइड सॉलिड फॉर्म में है। इसका मतलब आपने एक चीज नोटिस किया कि ये जो रिएक्शन मैंने लिखा है it is the example of a combination reaction. क्यों ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जांपल है, सबसे पहली बात तो ये आता है सवाल, क्योंकि यहां पे दो रिएक्टेंट थे, दोनों मिले, रिएक्शन हुआ और सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बना है, यानी कि अमोनिया प्लस हाइड्रोजन क्लोराइड मिलके अमोनियम क्लोराइड बना रहे हैं, यानी दो रिएक्टेंट मिलके एक प्रोडक्ट बना रहा है। और कभी भी ऐसा होता है या फिर दो या फिर दो से ज्यादा रिएक्टेंट मिलके एक प्रोडक्ट बनाता है, तो उस रिएक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, combination. That's why this is a combination reaction. एक और एग्जांपल बता दूं, बहुत इजी है। एक और एग्जांपल है हमारे पास, बहुत ही सिंपल तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है, that is two molecules of magnesium and उसके साथ मैंने ऑक्सीजन को रिएक्ट किया, तो ये बन जाएगा two M G O, that is two magnesium oxide. तो दो रिएक्टेंट्स, एक दो मॉलिक्यूल ऑफ मैग्नीशियम लिया, ऑक्सीजन लिया, ये दोनों को रिएक्ट किया तो क्या बन गया, टू एम जी ओ बन गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। तो दो रिएक्टेंट मिलके एक प्रोडक्ट बन गया, तो इट इज आल्सो एग्जांपल। ऐसे कई सारे एग्जांपल आप खुद से भी जनरेट कर सकते हो जिसमें यहां पे दो रिएक्टेंट होने चाहिए और बनना चाहिए एक ही प्रोडक्ट, तो इसी को बोलेंगे हम लोग कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ये था आपका सबसे पहला टॉपिक, याद रहेगा डेफिनेशन भी और आपका एग्जांपल्स भी, ठीक है, समझ में आ रहा है, बहुत ईजी होता है ये, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आते भी है। तो चलो अगले एग्जांपल पे जाएंगे, मतलब अगले टाइप पे, डीकम्पोजिशन रिएक्शन क्या बोलता है देखो, the chemical reaction in which two और मोर प्रोडक्ट्स आर फॉर्म। क्या बोल रहा है, दो या फिर दो से ज्यादा प्रोडक्ट बन रहे हैं, यहां पे दो या फिर दो से ज्यादा प्रोडक्ट बन रहे हैं फ्रॉम ए सिंगल रिएक्टेंट। मतलब इस बार जो रिएक्टेंट होगा वो एक ही होगा, लेकिन जो प्रोडक्ट बनेगा वो दो या फिर दो से ज्यादा बनेगा। उस चीज को हम लोग डीकम्पोजिशन, क्या हो रहा है ये डीकम्पोजिट हो रहा है, डीकम्पोजिशन रिएक्शन बोलेंगे। इसका एग्जांपल से समझने की कोशिश करेंगे, बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छा एग्जांपल है इसका। एक एग्जांपल है जिसको हम लोग बोलते हैं शुगर, जिसका फॉर्मूला है C twelve H twenty two O eleven. देखो C twelve H twenty two O eleven, इसको हम लोग ना शुगर बोलते हैं। आप शक्कर खाते हो, शक्कर, it is nothing but the type of glucose molecule बोल सकते हो, उसी से बनता है स्टार्च वगैरह से, आपके शुगर केन जूस से। तो ये आपका शुगर मॉलिक्यूल है जिसका एक केमिकल फॉर्मूला होता है सी आपका twelve H twenty two O eleven, ठीक है। ये समझ में आ गया आप लोग को। अब यहां पे क्या हो रहा है, इसका मैं क्या कर रहा हूं, डिकम्पोजिट कर रहा हूं। तो हमारा डेफिनेशन क्या बोलता है कि मेरे पास एक ही रिएक्टेंट है वो, लेकिन उस रिएक्टेंट से हमें जो प्रोडक्ट मिलेगा वो दो या फिर दो से ज्यादा मिलेगा, ऐसा हो सकता है हमारे पास। तो यहां पे क्या हो जाएगा, कार्बन बारह है, हाइड्रोजन बाईस है, ऑक्सीजन ग्यारह है। समझ में आया। अब देखो यहां पे कार्बन जो है ना।
बारह कार्बन जो है वो सेपरेट हो गया, ये कार्बन बारह था तो बारह कार्बन सेपरेट हो गया। प्लस यहाँ पे आप देखोगे H twenty two O eleven है, H twenty two मतलब हाइड्रोजन बाईस है, O eleven मतलब उसके आधा है। तो अगर मैं इसको ऐसे लिखूं eleven molecules of H two O, तो ये चलेगा क्या? मतलब eleven multiply by two मतलब ट्वेंटी टू हाइड्रोजन और eleven multiply by O that is nothing but O eleven. तो ये बैलेंस हो गया, दोनों ही बैलेंस इक्वेशन है। मतलब जब शुगर के साथ मैं नॉर्मल एक रिएक्शन जब करता हूं डिकम्पोजिशन रिएक्शन, तो हमें बारह मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन और ग्यारह मॉलिक्यूल ऑफ वाटर मिल जाता है। मतलब एक रिएक्टेंट से दो प्रोडक्ट मिल रहा है। तो ये ऑब्वियसली क्या हुआ, it is the type of decomposition reaction. समझ में आ गया, एक प्रोडक्ट से एक रिएक्टेंट से दो प्रोडक्ट बन रहे हैं, ठीक है। इसका एक और एग्जांपल है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कैल्शियम कार्बोनेट है। क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट। इसको देखो ध्यान से, कैल्शियम कार्बोनेट जब रिएक्ट करता है तो एक बनता है आपका कैल्शियम ऑक्साइड और साथ में बन जाता है कार्बन डाइऑक्साइड। देखो यहाँ पे ध्यान से, कैल्शियम कार्बोनेट जो जनरली होता है सॉलिड फॉर्म में होता है, C A C A three बोलते हैं, सॉलिड फॉर्म में होता है। इसका जब रिएक्शन हो रहा है, मतलब नॉर्मल तौर से एक मेरे पास रिएक्टेंट था, वो क्या हो गया, उसका डिकम्पोजिशन रिएक्शन होगा, तो वो क्या बनेगा, कैल्शियम ऑक्साइड बनाएगा, जो कि ये क्या है, सॉलिड चीज है, कैल्शियम ऑक्साइड, लाइम बोल सकते हो आप लोग इसको, कैल्शियम ऑक्साइड को लाइम भी कहा जाता है। तो कैल्शियम ऑक्साइड और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है बाहर निकल जाएगा। तो ये क्या हुआ, एक रिएक्टेंट से दो प्रोडक्ट जो है वो बन रहे हैं, and that's why it is called as a decomposition reaction. Definition दिमाग में बैठ गया। पहले वाले में क्या था, एक से दो बन रहा था, सॉरी दो से एक बन रहा था, यहाँ पे एक से दो बन रहा है, याद रहेगा। अब तीसरा जो टाइप है जिसको हम लोग बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब ये ऐसा रिएक्शन है ना, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ये ऐसा रिएक्शन है कि आप लोग को ना इसमें थोड़ा सा ना याद रखने की चीजें को जरूरत है। देखो बहुत इजी होता है, अगर आप डिस्प्लेसमेंट की बात करोगे तो reaction in which the place of ion of a lesser reactive element in a compound is taken by the another more reactive element by formation of its own ion is called the displacement. क्योंकि नाम से क्या रिकमेंड हुआ, अगर आप देखोगे यहाँ पे नाम से क्या रिकमेंड हो रहा है यहाँ पे कि मेरे पास एक एलिमेंट था लेकिन मेरे जगह पे कोई और आके बैठ गया, बिकॉज उसका जो एलिमेंट का जो फॉर्मेशन हो रहा है ओन आयन के साथ हो रहा है। मतलब समझ लो कि मैं एग्जांपल देता हूं क्लासरूम का। अब क्लासरूम में मैं डेली सेकंड बेंच पे आके बैठता था, लेकिन एक दिन मैं क्लासरूम में लेट पहुँचा, ठीक है, तो पता चला कि जब मैं लेट घुस रहा हूं क्लास के अंदर तो मेरी बेंच पे ना मेरी सीट पे कोई और बैठ गया आके, तो वो क्या हो गया, मेरा सीट को कब्जा कर लिया और मैं कुछ बोल नहीं सकता क्योंकि मैंने लेट आया, क्योंकि मेरा खुद का बेंच तो है नहीं ना, मैं घर से थोड़ी लेके आया, कोई भी आके बैठ सकता हूं, जो जल्दी आएगा वो बैठेगा, ठीक है, तो हम कुछ बोल भी नहीं सकते। तो सेम उसी प्रकार यहाँ पे भी क्या हो रहा है कि अगर कोई Chemical Reaction है, उस Chemical Reaction में कोई एक एलिमेंट के जगह पे कोई दूसरा एलिमेंट आके उस रिएक्शन में इन्वॉल्व हो जा रहा है और उसका जगह ले रहा है, तो उसको हम लोग बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। मतलब क्या हो रहा है, उस एलिमेंट का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। बेस्ट एग्जांपल इज, ये ऑलरेडी हमने पढ़ा हुआ है स्टार्टिंग के लेक्चर्स में, अगर आपको याद होगा, कॉपर सल्फेट CuSO4 aqueous medium में अगर है कॉपर सल्फेट, इसके साथ जो है मेरा जिंक जो कि सॉलिड फॉर्म में होता है वो अगर रिएक्ट कर रहा है ठीक है, ये दोनों रिएक्टेंट है, रिएक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये जो जिंक है ना, ये कॉपर को ना धोखा देगा और जिंक आके ना सल्फर, सल्फेट के साथ अटैच हो जाएगा। ये कॉपर सल्फेट के साथ पहले दोस्ती था, कॉपर और सल्फेट की दोस्ती थी पहले, लेकिन अब कॉपर और सल्फेट में ना क्या हो रहा है ना, ये कॉपर और सल्फेट का लड़ाई हो गया। जिंक बोलता है भाई ये कॉपर को तू बाजू निकाल, सल्फेट मैं तेरा दोस्त बनूँगा, मैं तेरे साथ आता हूँ। तो ये जिंक है ना, ये सल्फेट के साथ चला जाएगा और ये बना लेगा ZnSO4 जो कि एक्वस मीडियम में होगा। तो ये बन गया जिंक सल्फेट, जिंक सल्फेट के साथ चला गया, SO4 के साथ चला गया, तो ये बन गया जिंक सल्फेट, ठीक है, एक्वस मीडियम में। और ये बेचारा कॉपर जो है ना, इसकी दोस्ती टूट गई, ये बेचारा क्या हो गया, अकेला रह गया, ठीक है। तो लास्ट में ये अकेला कॉपर सॉलिड फॉर्म में बेचारा अकेला रह जाएगा, और आजकल भी ऐसे ही होता है, ठीक है, <laughs> दोस्त अकेले रह जाते हैं, करेक्ट है। तो ये हो गया एग्जांपल। ऐसे कई सारे एग्जांपल्स है जो कि आप लर्न कर सकते हो और याद रख सकते हो, करेक्ट है। तो ये याद रख लेना, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जिसमें किसी का जगह कोई और एलिमेंट आके ले ले रहा है तो उसी को बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब चौथा जो टाइप का रिएक्शन है उसका नाम है डबल डिस्प्लेसमेंट। भाई दो दो डिस्प्लेसमेंट हो रहे, मतलब कोई एक अपना जगह चेंज नहीं कर रहा है, दो दो लोग यहाँ पे अपना जगह चेंज कर रहे हैं, और ये बहुत ही अच्छी चीज है, होना भी चाहिए क्योंकि रिएक्शन में ऐसे ही होता है। देखो क्या बोलता है डेफिनेशन कि the reaction in which the ions in the reactants are exchange to form a precipitate called the double displacement reaction. मतलब कहीं ना कहीं ये दोनों आपस में जब रिएक्ट करते हैं तो यहाँ पे दो एलिमेंट अपना अपना जगह चेंज करते हैं, दो एलिमेंट अपना अपना जगह चेंज करते हैं टू फॉर्म ए प्रेसिपिटेट, मतलब एक, एक सॉलिड प्रेसिपिटेट मीडियम फॉर्म करने के लिए वो ऐसा करते हैं। एक एग्जांपल लाया हूँ मैं सिल्वर नाइट्रेट और सोडियम क्लोराइड का। देखो यहाँ पे एग्जांपल है मेरे पास, मेरे पास है सिल्वर नाइट्रेट, AgNO3 बोलते हैं हम लोग सिल्वर नाइट्रेट को, करेक्ट है। सिल्वर नाइट्रेट को हम लोग क्या बोलते हैं, AgNO3, जो कि अगेन एक्वस मीडियम में है, ठीक है। अगेन किसके मीडियम में है, एक्वस मतलब वाटर के साथ मिक्सचर होता है ना, एक्वस मीडियम, एक्वस मीडियम में है। इसके साथ में सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसको NaOH बोलते हैं, जो कि अगेन एक्वस मीडियम में है। ये दोनों का मैं रिएक्शन कर रहा हूँ, ये दो मेरे पास अलग अलग कंपाउंड है, इसका मैं रिएक्शन कर रहा हूँ सिल्वर नाइट्रेट का और सोडियम हाइड्रोक्साइड का। अब होगा क्या कि यहाँ पे ना, यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमारा डेफिनेशन बोलता है कि यहाँ पे दो, दो, दो लोग जो है वो अपना जगह जो है वो क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं यहाँ पे। तो सिंपल सी बात क्या हो जाएगा कि ये जो सिल्वर नाइट्रेट के साथ था, आ, एक और चीज, सॉरी सॉरी एक और चीज, यहाँ पे ना हम सोडियम हाइड्रोक्साइड के बदले ना सोडियम क्लोराइड लेते हैं, ठीक है। एक और चीज माफ करना मुझे, हम सोडियम क्लोराइड ले लेते हैं, NaCl ले लेते हैं, ठीक है, नहीं तो वो गलत हो जाएगा। NaCl मतलब सोडियम क्लोराइड जो आपका नॉर्मल नमक होता है, एक्वस मीडियम में हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। अब ये होगा कि ये जो क्या नाम है इसका, एजी, एजी मतलब क्या होता है, अर्जेंटीनम, जिसको हम लोग नॉर्मली सिल्वर बोलते हैं। ये सिल्वर है आपका, ये नाइट्रेट है, सिल्वर नाइट्राइट। तो सिल्वर नाइट्राइट सोडियम क्लोराइड, तो यहाँ पे ये जो सिल्वर है ना, ये अपना नाइट्रेट के साथ दोस्ती खत्म करेगा, बोलेगा आप तेरे साथ बहुत हो गया, मजा नहीं आ रहा है, इट्स नॉट वर्किंग। रिलेशनशिप में बोलते हैं ना यार, आजकल ट्रेंड बन गया है यार, हमारे रिलेशनशिप में अच्छा नहीं चल रहा है, it's not working, let's breakup. तो ये भी बोलेगा इसको यार लेट्स ब्रेकअप। तो एजी जो है ना, इसके साथ ब्रेकअप कर लिया। अब ये NaCl है, सोडियम क्लोराइड, बहुत ही अच्छी रिलेशनशिप थी इनकी, लेकिन बोलते हैं ना यार ये सोडियम जो है ना, नहीं, यहाँ पे एजी ने दोस्ती तोड़ी, यहाँ पे क्लोरीन ने दोस्ती तोड़ी। क्लोरीन बोलता है सोडियम मेरे को तेरे साथ अच्छा नहीं लग रहा है, जा तू किसी और को ढूंढ ले, मैं किसी और को ढूंढ लूँगा जाके, ठीक है। तो ये क्लोरीन जो है वो एजी के साथ चला जाएगा, क्योंकि एजी भी यहाँ पे अकेला हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पे जो सिल्वर है वो क्लोरीन के साथ चला गया और बन गया एजीसीएल, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिल्वर क्लोराइड। और ये व्हाइट कलर का एक, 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 अ, सब्सटेंस फॉर्म होता है, व्हाइट कलर का, ठीक है। ये इतना डिटेलिंग आपको लिखनी नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ जस्ट ऑफ फॉर इंफॉर्मेशन, ठीक है। और क्या बच गया यहाँ पे, NO3 बच गया और ये Na बच गया, तो ये सोडियम और ये NO3, NaNO3 लिख दो यहाँ पे, NaNO3 sodium nitrite, ठीक है, जो कि होता है एक्वेस फॉर्म में, अगेन एक्वेस फॉर्म में होता है, करेक्ट। ये सब चीज आपको याद रख लेना है, ठीक है। धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे तो याद हो जाएगा। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, इसने अपना जगह चेंज किया, एजी ने सीएल के साथ बॉन्डिंग बनाया अपना जगह चेंज करके, और ये सोडियम ने भी NO3 के साथ अपना जगह चेंज करके बना लिया, मतलब दो दो लोग अपना जगह चेंज कर रहे हैं, तो डिस्प्लेसमेंट जो हो रहा है वो दो दो बार हो रहा है, इसीलिए इसका नाम क्या है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। खत्म कहानी, सिंपल एंड स्वीट, याद रहेगा। तो ये थे टोटल हमारे चार टाइप के रिएक्शन। पहला कॉम्बिनेशन, दूसरा क्या था डिकम्पोजिशन, तीसरा क्या था डिस्प्लेसमेंट, चौथा क्या था डबल डिस्प्लेसमेंट, याद रहेगा। तो ये थे हमारे चार टाइप के रिएक्शन जो आज हमने पढ़ लिए। लेकिन इसके अलावा और दो रिएक्शन बहुत ही सुंदर और सुशील है, जो कि है एंडोथर्मिक एंड एक्सोथर्मिक रिएक्शन, जो अलग कैटेगरी में रखा जाता है, लेकिन इसका यूजेस ऑलमोस्ट सेम है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हम लोग यहाँ पे एंडोथर्मिक की। क्या होता है एंडोथर्मिक? एंडोथर्मिक रिएक्शन, देखो एंडोथर्मिक रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन है जिसमें जो हीट है वो इन्वॉल्व हो रहा है, ठीक है। हीट जब इन्वॉल्व हो रहा है, मतलब कोई भी एक रिएक्शन हो रहा है जिसमें हीट जो है ना इट इज इन्वॉल्व, उसका यूज हो रहा है, और एक, एक वर्ड है, ठीक है, क्या बोल रहा है, heat from outside is absorb during the physical process. एक वर्डिंग लिखा हुआ है यहां पे, क्या बोल सकते हैं यहां पे, अगेन आप बोल सकते हो कि heat from outside, heat from outside is absorbed during the reaction और प्रोसेस, आप जो बोलना है बोल लो। मतलब इन शॉर्ट यहां पे हो क्या रहा है कि जब भी कोई Chemical Reaction हो रहा है तो उसमें जो हीट है वो लग रही है, वो यूज हो रहा है, वो इन्वॉल्व हो रहा है, वो एब्जॉर्ब हो रहा है। तो अगर ऐसा होता है तो उस टाइप को रिएक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, एंडोथर्मिक, क्योंकि एंडो का मतलब होता है अंदर, तो अंदर एब्जॉर्ब हो रहा है मतलब यूज हो रहा है, मतलब मुझे लग रहा है बिना हीट के आपकी चाय नहीं बनती, तो हीट वहां पे क्या हो रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है, करेक्ट है। हीट वहां पे एब्जॉर्ब हो रहा है, तो वो रिएक्शन कौन सा हुआ, एंडोथर्मिक रिएक्शन। बेस्ट एग्जांपल ही हम लोग पढ़ने वाले हैं कि कैल्शियम कार्बोनेट है यहाँ पे, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट एग्जांपल मैं लिख के लाया हूं यहाँ पे, मैं आपको बताता हूं। चलो कैल्शियम कार्बोनेट, अभी अभी हमने देखा कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट में क्या हो रहा है ना कि जब हम लोग उसको डिकम्पोज कर रहे हैं, मतलब इन शॉर्ट डिकम्पोजिशन रिएक्शन में डाल रहे हैं, एक रिएक्शन जब हो रहा है तो कैल्शियम कार्बोनेट में ना हीट एब्जॉर्ब हो रहा है। कैल्शियम कार्बोनेट में क्या हो रहा है, हीट एब्जॉर्ब हो रहा है, एंड वही कैल्शियम कार्बोनेट में हीट एब्जॉर्ब होने के वजह से यहाँ पे कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन अलग हो जा रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है आपका वो अलग से निकल के बन जा रहा है। Calcium carbonate is nothing but क्या होता है, जो आपका चूना बोल सकते हो आप लोग, ठीक है, चूना जो होता है वो नॉर्मल तौर पे उसको अगर हीट सप्लाई किया जाए तो ये कैल्शियम ऑक्साइड जो लाइम होता है अलग हो जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड उसमें से निकल के बाहर चला जाएगा। That is nothing but the endothermic reaction gas के फॉर्म में होता है, ठीक है। अब दूसरा, दूसरा जो हमें पढ़ना है, यहाँ पे कलर चेंज कर लेता हूं आपके लिए। चलो सेकंड हमें पढ़ना है जो कि है एक्सोथर्मिक। बहुत इजी होता है याद रखना भी इसको, कभी कभी ना इसके बीच में डिफरेंशिएट पूछता है, डिफरेंशिएट बिटवीन, डिस्टिंग्विश बिटवीन, तो आप लोग उसको सॉल्व कर सकते हो, बहुत ईजी होती है वो सब चीजें। एक्सोथर्मिक नाम से पता चल जाएगा, जैसे एंडो में हीट एब्जॉर्ब हो रहा था, अंदर आ रहा था, एंडो मतलब अंदर, वैसे एक्सो मतलब बाहर। तो यहां पे क्या है, heat is, heat is given away, heat is given away, या फिर आप बोल सकते हो कि हीट इज गोइंग आउटसाइड। तो इसका बेस्ट एग्जांपल समझ लेते हैं, एग्जांपल समझ लो, ठीक है। एग्जांपल क्या है कि अगर हम लोग जो हमारा कैल्शियम ऑक्साइड है, ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड जो कि आपका चूना होता है, लाइम होता है ना, लाइम चूना, जो आपके घर में चूना मारते हैं, तो कैल्शियम ऑक्साइड में हम लोग मतलब चूना जब हम लोग पाउडर एक पैकेट में मिलता है, आपने देखा होगा घर में चूना पेंटिंग करते हुए देखा है, चूना पेंटिंग करते हुए, पहले के जमाने में चूना होता था, आजकल तो डिस्टेम्पर आ गए, लेकिन पहले चूना पेंटिंग होता था, मुझे याद है मैं बचपन में करता था। तो चूने का ना एक पैकेट आता था पाउडर जैसा, ठीक है, जैसे सीमेंट की पैकेट आती है ना बड़ी वाली, वैसे एक चूने का कैल्शियम ऑक्साइड लाइम का ना वो एक पैकेट आता था जिसको पानी में डाला जाता था। तो whenever the calcium oxide and water दोनों जब साथ में मिल जाएंगे तो ये क्या बना लेगा, ये आपका बना लेगा that is calcium hydroxide, C A O H twice, ये आपका क्या बना लेगा, हाइड्रो सॉरी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा, और साथ ही में दोस्तों निकल जाएगा हीट। और इसका मैं जीता जागता एग्जांपल दूंगा आप लोग को, कभी भी अपने पेरेंट्स से पूछना या आपके आसपास में किसी के घर में चूना अगर यूज हो रहा होगा, पेंटिंग हो रहा होगा, तो देखना जब भी आप वो चूना लाओगे और वो पानी में जब डुबाओगे उसको, तो दोनों के बीच में क्या होगा, कैल्शियम ऑक्साइड और पानी के बीच में क्या होगा, रिएक्शन होगा। एंड वो रिएक्शन होने से वो जो स्लरी बन जाएगा, स्लरी मतलब जो मिक्सचर बन जाएगा ना, जिससे आप पेंटिंग करोगे, वो जो चूना जो है पेंटिंग करोगे गीला गीला, वो आपका क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। लेकिन साथ ही में क्या निकलेगा, हीट निकलेगा, ठीक है। क्यों हीट निकलेगा, और आपने देखा भी है हीट निकलते हुए, तो आपने देखा होगा जैसे आप चूने को पानी में डालोगे तो वो चूना और पानी जब जैसे अंदर जाएगा पानी के अंदर ना, तो उसमें से एकदम ना धुआं निकलने लगेगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर से हीट बाहर निकल रहा है। क्यों बाहर निकल रहा है? क्योंकि is a it is a exothermic reaction. उसके में अंदर क्या और एक्सोथर्मिक रिएक्शन, क्योंकि वो हीट बाहर फेंक रहा है। समझ में आया? That is nothing but the exothermic. अपने पापा से पूछना ये चीज होता है कि नहीं, उन्होंने देखा होगा शायद अपने बचपन में, ठीक है, क्योंकि हमने बचपन में, मेरे बचपन में देखा है, मेरे पापा मुझे याद है, हम लोग घर पे कभी कभी खुद से ही पेंट करते थे, मतलब बहुत पुराना जो घर था तो हम लोग चूना लाके उसमें पानी में डाला, वो उसको मिक्स किया तो थोड़ी देर के लिए थोड़ा छोड़ देने का, नहीं तो ठंडा हो जाएगा, नहीं तो अगर आप हाथ गलती से हाथ मत डालना, don't try this at home, हाथ डाल दोगे आपका हाथ जल जाएगा, इतना स्ट्रॉन्ग हीट निकलता है उसमें से, तो वो नहीं करना है, ठीक है। तो ये आप अपने, अ, फैमिली मेंबर से पूछ सकते हो, ठीक है। तो ये और दो रिएक्शंस थे हमने कर लिए, इसी के साथ जितने भी रिएक्शंस थे ये ऑलमोस्ट हमने कंप्लीट कर दिया है। अब रेट ऑफ रिएक्शन से कुछ कैटलिस्ट है और क्या-क्या फैक्टर्स है वो सब बचा हुआ है इस चैप्टर के अंदर, ज्यादा कुछ है नहीं। तो बस एक लेक्चर और, और ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो बस बने रहो हमारे साथ, प्यार दिखाते रहो। इसी के साथ आज का लेक्चर हम समाप्त करते हैं यहाँ पे, और उम्मीद करता हूँ काफी ज्यादा यूजफुल इंफॉर्मेशन आपको आज इस वीडियो से मिली होगी। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.